हेलो डियर स्टूडेंट्स बच्चों, आपके GK सब्जेक्ट में आप अपने GK की टेक्स्ट बुक और नोटबुक निकालिए और GK में आपका जो स्पोर्ट्स चैप्टर है वो कंप्लीट हो चुका है, अब है इंटरटेनमेंट। अब देखिए आप इसमें ये जो स्पोर्ट्स तक का चैप्टर था, बायोपिक्स लास्ट इसका जो टॉपिक था जो हमने पढ़ा, ठीक है, और इसके बाद अब जो सिलेबस है आपका इंटरटेनमेंट पार्ट है, ये आज से हम इसको कंटिन्यू करेंगे, ठीक है बच्चों। तो इसमें जो पहला जो चैप्टर है वो है Comic Heroes, page number 58। तो आप लोग भी 58 पेज नंबर ओपन कीजिए। ये देखिए पेज नंबर 58 में क्या है, इंटरटेनमेंट पार्ट है, ठीक है। ये नया चैप्टर शुरू हो गया है। इसमें पहला चैप्टर कौन सा है आपका, Comic Heroes. तो कॉमिक का मतलब है तो जो आपका, जो आपने कॉमिक्स वगैरह पढ़ी होंगी, ठीक है, तो ये इंटरटेनमेंट के पार्ट में आता है। ये अलग अलग कैरेक्टर्स होते हैं इनमें, ये सुपर हीरो भी कहा जाता है इनको, ठीक है। तो इनके बारे में आज हम पढ़ेंगे। और इसमें कितने लोगों के बारे में दिया है, इसमें one two three four five six, six जो Comic Heroes के बारे में इसमें हमको जानकारी दी गई है। तो आज हम पढ़ेंगे ओनली थ्री Comic Heroes जो है उनके बारे में आज हम जानेंगे और पढ़ेंगे और लिखेंगे, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट आपका इंट्रो क्या दिया गया है, Are you a comic buff, यानी कि क्या आप कॉमिक के शौकीन हैं। You often read super hero and super heroine comics, आपने अक्सर जो है सुपर हीरो या सुपर हीरोइंस की कॉमिक्स पढ़ी होंगी। Read and tick the correct options, आपने ये पढ़ना है, ये जो डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दिया गया है, और करेक्ट ऑप्शन पे टिक करना है। ये जो, जो इन, ये जो नीचे ए बी सी जो ऑप्शन दिए गए हैं इनको, इनमें से जो राइट ऑप्शन होगा उस पर टिक करना है, ठीक है। तो देखिए, और यहाँ पे सामने इनकी पिक्चर्स भी दी गई है, किसी किसी की पिक्चर, हर किसी की पिक्चर नहीं है क्योंकि इसमें सिक्स टॉपिक्स हैं, लेकिन पिक्चर्स कितनी है, one two three four five, किसी एक पिक्चर नहीं है, कोई बात नहीं। तो चलिए फर्स्ट देखिए, Hank Pym created a super hero who is a scientist and has invented a substance that can change size. अब इसमें समझिए क्या कहना चाह रहे हैं। ये करें कि हैंक पिम, ये नाम है किसी का, created a super hero. Hank Pym ने एक सुपर हीरो क्रिएट किया, ठीक है, यानी कि ये एक सुपर हीरो के बारे में बात हो रही है और इसको किसने क्रिएट किया? हैंक पिम ने। Who is a scientist, जो साइंटिस्ट है, and has a invent and has invented a substance. Substance का मतलब होता है कि इन्होंने कोई एक पदार्थ बनाया, एक ऐसी चीज़ बनाई जो इन्वेंटेड यानी कि इन्वेंट किया, यानी कि आविष्कार किया, ठीक है, ऐसी एक ऐसी चीज़ का आविष्कार किया, एक ऐसे पदार्थ का, एक ऐसे आइटम का इन्होंने आविष्कार किया, इन्वेंटेड किया, इन्वेंशन किया, that can change size, जो कि साइज बदल सकता है, यानी कि कोई भी चीज़ छोटी या बड़ी कर सकता है, ठीक है। तो वो कौन सा सुपर हीरो है जो चीज़ों को छोटा या बड़ा कर सकता है? यहाँ पर ए में दिया गया है ऑप्शन आयरन मैन, बी में है आंट मैन और सी में है वुल्वरीन, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन है बच्चों आंट मैन। आंट मैन, ये सामने पिक्चर भी बनी हुई है। तो इसका जो आंट मैन एक ऐसा सुपर हीरो है जो, जिसके पास एक ऐसा सब्सटेंस है, एक ऐसा, एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा पदार्थ है जिससे वो चीज़ों के साइज़ छोटे या बड़े कर सकता है, ठीक है। आंट मैन, इसको मैं भी अपनी नोटबुक पे भी लिखेंगे, ठीक है। फिलहाल सेकंड पढ़िए। He and his friend Obelix are from a village of Gauls. He and his friend Obelix, यानी कि यहाँ पर एक सुपर हीरो की बात हो रही है जो, और उसके दोस्त का नाम क्या है? ओबेलिक्स, ठीक है। Are from a village of Gauls, वो कौन से विलेज से है? वो है गोल्स, एक नाम, गोल्स नाम का एक विलेज है, उससे है वो, ठीक है, उसके रहने वाले हैं। They have various adventures as they resist Roman occupation in 50 BC. They have various adventures, यानी कि उन, उन्होंने एडवेंचर्स का मतलब होता है कि बहुत सारे रोमांचक जो किस्से हैं उनके, ठीक है। और ये किस्से कब के हैं? As they resist Roman occupation, यानी कि जब वो रोमन ऑक्यूपेशन यानी कि ये एक साम्राज्य है, ठीक है, यानी कि एक किंगडम है, रोमन किंगडम था ये एक जगह पर, तो वहाँ पर इन्होंने उसका विरोध किया। रेजिस्ट करना मतलब उसका विरोध किया, ठीक है। ये लड़ाई लड़ रहे थे वहाँ पर। कब की बात है ये? 50 बीसी, यानी कि पचास बिफोर कॉमन एरा, आज से दो हज़ार साल पहले की बात है ये, तो तब का ये एक कैरेक्टर बना हुआ है, ठीक है। तो ये आपने देखा नहीं होगा, मैं आपको चाहो तो इसका पिक्चर दिखा सकता हूँ। ये इसका पहले सही ऑप्शन है, इसमें ऑप्शन क्या दिया गया है? फर्स्ट है रॉबिन, ए में रॉबिन है, बी में बेन टेन है और सी में है एस्टेरिक्स। तो इसका सही ऑप्शन है बच्चों एस्टेरिक्स। एस्टेरिक्स एक ऐसा सुपर हीरो है, एक ऐसा Comic Heros है जो कहाँ से है? विलेज गोल से है, उसके दोस्त का नाम ओबेलिक्स है और इन्होंने क्या किया, जो रोमन ऑक्यूपेशन था, यानी कि एक जगह पर जो रोमन लोगों का अधिकार था, तो वहाँ पर इन्होंने क्या किया, लड़ाई लड़ी इन्होंने वहाँ पर, ठीक है। ये कब की बात है? फिफ्टी बीसी, ये सन होता है, जैसे अभी कौन सा सन चल रहा है, टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, ठीक है। ऐसे ये भी एक सन है, ये तो बहुत पुराना सन है, बहुत पहले की बात है ये, ठीक है। तो ये किसके बारे में बात हो रही है? ये है एस्टेरिक्स। एस्टेरिक्स कौन है? ये एक कॉमिक कैरेक्टर है, ठीक है। मैं आपको नाम, मैं पिक्चर दिखा, ये देखिए, ये मैंने इंटरनेट से निकाल के दिया है क्योंकि ये आपकी बुक में नहीं है ये पिक्चर। तो ये है एस्टेरिक्स, ठीक है। तो इनके बारे में बताया गया है कि ये क्या करते हैं, ये जो रोमन एम्पायर था उसका जो एक जगह पर ऑक्यूपाइड इन्होंने कर रखा था, यानी कि अधिकार कर रखा था किसी जगह पर, उसके खिलाफ ये लड़ाई लड़ते हैं, ठीक है। तो आपने देखा कैरेक्टर, आपकी ने पिक्चर देखा कि वो एस्टेरिक्स कौन है, ठीक है। तो और अब नेक्स्ट पे आइए, थर्ड पे, he is a super hero also refer to as the Dark Knight, यानी कि ये जो है डार्क नाइट यानी कि अंधेरी काली रातों का हीरो है ये, ठीक है। ये कब काम करता है, ये ये दुश्मनों को कब मारता है? रात में, अंधेरी रातों में, काली रातों में, ठीक है। He is his secret identity is Bruce Wayne. उसका उसका जो असली नाम है, जो सीक्रेट है, जो उसका राज है, वो क्या है कि उसका नाम है ब्रूस वेन, ठीक है। यानी कि इस सुपर हीरो का नाम तो कुछ और है, लेकिन असली नाम क्या है इसका? असली नाम है ब्रूस वेन, ठीक है। अ वेल्दी अमेरिकन, यानी कि वो एक बहुत ही पैसे वाला अमेरिकन है, अमेरिका में रहता है इसलिए अमेरिकन है। वेल्दी मतलब बहुत सारे पैसे वाला, ठीक है, धनी आदमी, ठीक है, rich rich person. He lives in Gotham City. तो एक, एक गॉथम सिटी है, यानी कि वो कोई अमेरिका में या अमेरिका के आसपास एक सिटी है जिसका नाम है गौथम। तो गौथम सिटी में रहता है और वो दुश्मन यानी कि जो सोसाइटी में, जो सिटी में, समाज में आसपास जो बुरे काम करते हैं, ये उनको मारता है, ठीक है, उनके साथ लड़ाई लड़ता है, ठीक है। तो इस सुपर हीरो का नाम क्या है? ऑप्शन दिया है, ए में है बैटमैन, बी में है घोस्ट राइडर और सी में है निंजा टर्टल्स। तो ये देखिए, ये पिक्चर बनी हुई है, ये पिक्चर किसकी है? बैटमैन की, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है बैटमैन। तो फर्स्ट में जो हमने पढ़ा उसका राइट ऑप्शन है आंटमैन, सेकंड में जो हमने पढ़ा उसका राइट ऑप्शन है एस्टेरिक्स और थर्ड में जो हमने पढ़ा उसका राइट ऑप्शन है बैटमैन। तो ये तीन ही आज हम पढ़ेंगे इनके बारे में और इनको नोटबुक पे भी लिखेंगे इस तरीके से। देखिए, डेट एंड डे लिखेंगे। इंटरटेनमेंट पार्ट आपका स्टार्ट हो गया है। इसमें पहला चैप्टर है Comic Heros. एक साइड आप लिखेंगे अबाउट, एक साइड लिखेंगे आप हीरो। अबाउट में आप लिखेंगे फर्स्ट में क्रिएटेड बाय हैंक पिम, यानी कि हैंक पिम द्वारा ये क्रिएट किया गया, that can change size, जो कि साइज को छोटा या बड़ा कर सकता है, ऐसा हीरो, उसका नाम है आंट मैन। इस तरीके से लिखेंगे आप। सेकंड में आप लिखेंगे they are from village Gauls and resist common Roman occupation in 50 BC। कौन है ये जो रोमन ऑक्यूपेशन के खिलाफ लड़ते हैं और रहने वाले हैं कहाँ के? गोल्स विलेज के। तो नाम क्या है? एस्टेरिक्स, जिसका मैंने आपको पिक्चर दिखाया था अलग से। थर्ड में देखिए अ वेल्दी अमेरिकन, यानी कि एक धनाढ्य आदमी, अमेरिका का रहने वाला, रिच पर्सन, अमेरिका का रिच पर्सन है, उसका नाम है Bruce Wayne, lives in Gotham City, और गॉथम सिटी में रहता है ये, ठीक है। इसका नाम है बैटमैन। ओके, तो इस तरीके से आपने अपनी नोटबुक पे ये लिखना है, साफ-साफ लिखिएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि किस कॉमिक हीरो के बारे में बात हो रही है, ठीक है। ये आप लर्न करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी तीन पढ़ेंगे, ठीक है। आज आप इतना लिखिए और इसे लर्न भी कीजिए।